Welcome guys R U H S M K channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए R U H S M K channel को और पाइए राजस्थान नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी का latest update. So guys finally Rajasthan में nursing paramedical pharmacy BPT का जो एंट्रेंस एग्जाम है उनकी डेट आ चुकी है। एंट्रेंस एग्जाम आपका किस प्रकार से होगा, ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, आपको एडमिट कार्ड किस प्रकार से प्राप्त होंगे, एडमिट कार्ड का जो प्रोसेस रहेगा वो क्या रहने वाला है और आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रेडी रखने हैं एंट्रेंस एग्जाम से पहले पहले, क्योंकि आपको पता है कि एंट्रेंस एग्जाम के टाइम पे कुछ डॉक्यूमेंट्स और कुछ आईडी प्रूफ रिक्वायरमेंट होते हैं। सो ये सब हम यहाँ पर बात करने वाले हैं और आपका एग्जाम कहाँ पर होगा, किस प्रकार से होगा, ये सारी जानकारी हम यहाँ पर प्राप्त करने वाले हैं। तो बने रहिए पूरे वीडियो में ताकि आपको जो भी इन्फॉर्मेशन है, रिक्वायरमेंट है, सारे डाउट क्लियर हो जाए एंट्रेंस एग्जाम को लेकर, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि आपका एंट्रेंस एग्जाम कब है और कितनी बजे से कितनी बजे तक होगा और एग्जामिनेशन का मोड क्या रहने वाला है, ठीक है। जैसे मोड होता है ना, ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन होगा, ये सब हम ये इसमें बात करने वाला है। और एडमिट कार्ड आपको कहाँ प्राप्त होंगे, किस प्रकार से होंगे, ये सारी जानकारी हम इसमें गेन करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइज फाइनली RUHS ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है आपके एंट्रेंस एग्जाम को लेकर, यानी कि आपके एंट्रेंस एग्जाम की डेट आ चुकी है फाइनली, ठीक है ना। तो ये आप नोटिफिकेशन देख रहे होंगे, RUHS ने Rajasthan university of health science की तरफ से आया है और हमने आपको पहले बोल दिया था कि आपके एग्जाम सेकेंड वीक ऑफ जनवरी में हो जाएंगे, ठीक है ना। तो हमारा अंदाज़ भी सही रहा। और चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पर नोटिफिकेशन में उन्होंने क्या बोला है एंट्रेंस एग्जाम को लेकर, सारी इन्फॉर्मेशन हम यहाँ पर प्राप्त करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि शैक्षणिक सत्र 2020-21 की प्रवेश परीक्षा के संबंध में आवश्यक सूचना, यहाँ पर उन्होंने लिखा है कि विश्वविद्यालय के प्रवेश एवं भर्ती परीक्षा cell entrance and requirement examination cell की बैठक दिनांक 4 जनवरी 2021 को हुई थी गाइज, ठीक है। तो उन्होंने क्या डिसीजन लिया है वो यहाँ पर हम देखने वाले हैं। निर्णय के अनुसार विभिन्न प्रवेश पाठ्यक्रमों जैसे कि नर्सिंग, नर्सिंग में आपका B S nursing, post B S C nursing, M S C nursing, ठीक है ना, ये सारे आ जाएंगे। पैरामेडिकल की बात करें तो पैरामेडिकल में आपका पैरामेडिकल यूजी कोर्सेज, बीपीटी की बात करें तो बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी आप इसको बोल सकते हो। फार्मेसी में बी फार्मेसी, डी फार्मेसी दोनों इंक्लूड है, राइट। पाठ्यक्रम 2020-21 में प्रवेश हेतु निम्नलिखित कार्य अनुसार ऑनलाइन पद्धति में परीक्षाएं आयोजित की जाएगी। तो ये तो क्लियर हो गया कि आपका एग्ज़ाम ऑनलाइन ही होगा। जी हाँ बिल्कुल, ऑनलाइन किस प्रकार से होता है ये तो हमने वीडियो में बता दिया था। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो देख लेना, लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे कि ऑनलाइन एग्जाम किस प्रकार से होता है, ठीक है। तो चलिए अब हम आपका टाइम टेबल आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, दिनांक, वार, पारी का नाम, क्योंकि प्रथम पारी द्वितीय पारी में होता है, समय और प्रवेश परीक्षा का नाम, ठीक है।
बारह जनवरी 2021 मंगलवार को किनका एग्ज़ाम होगा? फार्मेसी का और पोस्ट बीएससी नर्सिंग वालों का और एमएससी नर्सिंग वालों का और फिजियोथेरेपी वालों का, यानी कि चार एग्ज़ाम होंगे, ठीक है। किन किन का होगा ध्यान से देख लो एक बार। काफ़ी बार क्या है स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं और यहाँ पर बिल्कुल भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आपके कैरियर का मामला है, आपके फ्यूचर का मामला है। देखो ध्यान से समझना है हर एक चीज़ को, हर एक टाइम टेबल को, ठीक है, क्योंकि पूरा साल हम इसके लिए तो कर रहे थे ना मेहनत। Pharmacy, post BSc nursing, MSc nursing, physiotherapy, इनका तो है बारह जनवरी 2021 को। प्रथम पारी में किन किन का है? फार्मेसी में बी फार्मेसी वालों का और डी फार्मेसी वालों का। ये प्रथम पारी में 10 से 12 बजे इनकी पारी चलेगी और सेकंड पारी दोपहर दो से चार बजे तक चलेगी, जिसमें पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग और एमएससी नर्सिंग और फिजियोथेरेपी। अब आप सोच रहे होंगे सर ये पोस्ट बेसिक क्या होता है, तो ये वो होता है जिन्होंने जीएनएम कर रखा है और वो डिग्री लेना चाहते हैं तो वो पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग करते हैं, ठीक है। और एमएससी नर्सिंग वो करते हैं जिन्होंने बीएससी नर्सिंग कंप्लीट कर लिया है। और फिजियोथेरेपी वो करते हैं बीपीटी जिन्होंने ट्वेल्थ पास किया है और वो फिजियोथेरेपी यानी कि आपने देखा होगा बिना मेडिसिन के डॉक्टर जो दवाएँ नहीं लिख सकते, बिना मेडिसिन के ठीक करते हैं इंसान को, ठीक है, वो बीपीटी के थ्रू बनते हैं डॉक्टर, ठीक है। तो ये होता है। अब बात कर लेते हैं दिनांक तेरह जनवरी 2021 को किन का एग्ज़ाम है। प्रथम पारी में है बीएससी नर्सिंग वालों का। जो बीएससी नर्सिंग करना चाहते हैं उनका तेरह जनवरी 2021 को है और इनका टाइम है दस से बारह, यानी कि दो घंटे का पेपर है इनका, ठीक है। और दूसरी पारी में दो से चार बजे तक इनका है पैरामेडिकल वालों का, यूजी प्रवेश परीक्षा का। इस टाइम टेबल को ध्यान से देख लेना। बट कुछ अभी आपको इन्फॉर्मेशन रिक्वायरमेंट है, जैसे कि एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड कब आएंगे और ये एग्ज़ाम आपके कहाँ पर होंगे, ठीक है। सभी इन्फॉर्मेशन अभी हम आपको बताएंगे और कुछ इन्फॉर्मेशन इन्होंने नहीं लिखी यहाँ पे, तो हम आपको दे देते हैं एडमिट कार्ड को लेकर। ये टाइम टेबल आप स्क्रीनशॉट ले लेना, चाहे तो इसका पीडीएफ नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो ये तो आपको अच्छे से समझ में आ ही गया। अपना अपना ये डेट, डेट ध्यान रखना आप, ठीक है। तो इसको देखते हुए आपको तो बहुत ज़्यादा तैयारी की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत नज़दीक है। आज पाँच जनवरी हो गया, अब तेरह तो बहुत नज़दीक है, ठीक है। तो आपको क्या करना है गाइज, देखो आपके एडमिट कार्ड कब आएंगे, ये आपका सवाल है। आपके एडमिट कार्ड कब आएंगे, तो एडमिट कार्ड की बात करें तो आपके एडमिट कार्ड जैसे कि आपका बारह तेरह को एग्ज़ाम है, तो इससे चार या पाँच दिन पहले आपके एडमिट कार्ड आपको मिल जाएंगे। किस प्रकार से मिलेंगे? ऑनलाइन पद्धति में आपको मिलेंगे गाइस, ठीक है। ऑनलाइन यानी कि आपको या तो मैसेज आ जाएगा अपने मोबाइल पर, आपने जो फ़ोन नंबर दिए होंगे ना फॉर्म भरते टाइम पे, उसी मोबाइल नंबर पे आपको एसएमएस आ जाएगा, ठीक है। या फिर अपनी ईमेल आईडी पर आपको मैसेज ईमेल मिल जाएगा।
और आपको किस प्रकार से निकालना है, ये जो ऑफिशियल साइट है RUHS की, यहाँ से आपको एडमिट कार्ड मिलेगा ऑनलाइन। आपको अपने एप्लीकेशन नंबर रिक्वायरमेंट होंगे उस टाइम पे, आपके जो फॉर्म पे लिखे हुए ना उसके थ्रू आपको एडमिट कार्ड अपना निकाल लेना है। आपको इसी में मिल जाएंगे, अभी हम आपको दिखाएंगे। और आपका एग्ज़ाम कहाँ पर होगा ये भी हम आपको बता देते हैं। आपका एग्ज़ाम देखो हर बार कहाँ होता है, जयपुर, तो इस बार भी जयपुर ही होगा क्योंकि वहाँ पर फैसिलिटी अच्छी है। ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है तो कंप्यूटर भी काफ़ी सारे तादाद में चाहिए होते हैं और इन एग्ज़ाम को ऑलमोस्ट काफ़ी सारे दस पंद्रह हज़ार स्टूडेंट देने जाते हैं, तो उनकी एग्जामिनेशन सेंटर की व्यवस्था भी करनी होती है, साथ में कंप्यूटर की व्यवस्था करनी होती है, ठीक है। तो आपको एडमिट कार्ड कब मिलेंगे, इनसे तीन या चार दिन पहले आपको मिल जाएंगे, मैसेज आ जाएगा और वीडियो भी हम आपको बना देंगे कि एडमिट कार्ड आ गए, क्योंकि आपने चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है तो RUHS की तो सारी जानकारी आपको मिलेगी मिलेगी हंड्रेड परसेंट, ठीक है। अब ये तो एडमिट कार्ड की प्रॉब्लम हमने सोल्व कर दिया आपकी कि तीन से चार दिन पहले आ जाएगा। अब बात करते हैं कि एग्जाम कहाँ कहाँ पर होगा, ये भी हमने बात कर ली, किस प्रकार से होगा, ऑनलाइन होगा। अब बात करते हैं कि एंट्रेंस एग्ज़ाम जब हम देने जाएंगे तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाने हैं, क्या-क्या चीज़ें लेके जानी है और क्या-क्या नहीं लेके जाना है। जी हाँ बिल्कुल, एंट्रेंस एग्ज़ाम के भी कुछ रूल होते हैं, तो हम आपको बता दें। सबसे पहले तो आईडी, आपके पास आईडी होगी, वोटर आईडी, आधार, आधार हो तो बेस्ट रहेगा, आधार तो कंपलसरी है, ठीक है। आधार नहीं है तो कैसे आपने कहीं पर खो दिया हो तो निकलवा लेना, आजकल निकल जाता है, ठीक है। तो आधार तो इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहाँ पर आपका बायोमेट्रिक होगा। क्या होगा, बायोमेट्रिक। बायोमेट्रिक के थ्रू तो आप ऑनलाइन एग्जाम दोगे ना, तो आईडी तो रिक्वायरमेंट होगी हंड्रेड परसेंट। काफ़ी सारे स्टूडेंट होते हैं जो बिना आईडी के चले जाते हैं जल्दबाजी में, आप ये गलती मत करना, आईडी तो साथ लेके जाना और दो पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो भी लेके जाना, वहाँ पर रिक्वायरमेंट होगी दो पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो, हमने आपको बता दिया है पहले ही, ठीक है। तो ये चीज़ें तो आप मत भूलना। और क्या नहीं लेके जाना है, आपको नहीं लेके जाना है, जैसे कि आपके हाथ में कुछ ब्रासलेट पहनते हैं, ठीक है, सलमान खान बनने का शौक होता है तो हाथ में ब्रासलेट पहन लेते हैं। काफ़ी सारे गर्ल्स होती है जो नाक में, कानों में ज्वेलर्स पहन लेते हैं, तो प्लीज़ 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 उनको रिमूव कर देना। जी हाँ बिल्कुल, एंट्रेंस एग्जाम में अलाउ नहीं है। हाथ में कुछ भी पहन रखा हो, कुछ भी ज्वेलर्स पहन रखे हो तो कुछ भी अलाउ नहीं है वहाँ पे। सो गाइज आपके लिए टाइम टेबल बहुत ही अच्छा है, यानी कि जिस जिन्होंने बीपीटी का फॉर्म भरा था, पैरामेडिकल का भरा था और नर्सिंग का भरा था, तो तीनों एग्जाम आप दे सकते हो, क्योंकि जिन्हों यहाँ पर टाइम अलग अलग है, ठीक है। बीपीटी का इस टाइम पे है और पैरामेडिकल का अलग पारी पे है, बीएस नर्स का अलग पारी पे है। बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज थे कि सर एक ही टाइम पे हो गया क्या? जी बिल्कुल नहीं है, आप सारे एग्जाम अगर आपने बीपीटी का भी भरा है वो भी आप दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
और रही बात एडमिट कार्ड की, तो वो तो जैसे आएगा ना, अब तीन चार दिन बाद आने वाला है आपका एडमिट कार्ड, तो हम आपके लिए वीडियो बना देंगे कि किस प्रकार से आपको रिसीव करना है और उसमें कौन को कहाँ पर आपको सिग्नेचर करने हैं, ठीक है, सारी बात हम आपको बताएंगे अभी तो। और रही बात सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे ज़्यादा important, most important, very very most important, वो ये है कि एंट्रेंस एग्ज़ाम तो देने तो लगभग सभी जाएंगे, ठीक है, बट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है नंबर लाना। जी हाँ बिल्कुल, आपका सिलेक्शन होना, सिलेक्शन, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट इसको देने जाएंगे, तो हम यही आशा करते हैं कि आपका सिलेक्शन हो, आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिले। तो इसके लिए थोड़ा सा हार्ड वर्क आपको करना होगा गाइज, थोड़ा सा फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आपको पढ़नी होगी, जो हम आपको डेली पढ़वा रहे हैं JK LOAN JOB CHANNEL पर। जी हाँ बिल्कुल, उसका लिंक नीचे दिया हुआ है, JK LOAN JOB CHANNEL, यहाँ से आप तैयारी कर सकते हो। और एडमिट कार्ड तीन चार दिन बाद आने वाला है, आप अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी रखें, क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम में आपको आईडी प्रूफ की रिक्वायरमेंट होती है और आपको इसी साइट पर मिलेगा। अभी हम आपको दिखा देते हैं, ये जो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है RUHS, ये यहाँ पर आपको एडमिट कार्ड अपना मिल जाएगा। यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है अपने एप्लीकेशन फॉर्म डाल के। और अभी तक आपने फेसबुक इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।